हो रहे हैं लोग, वो होते हैं ब्लर वाले में। वहाँ पे क्या बॉडी चेकअप होता है, आपको बोला जाएगा कि आप अपनी शर्ट उठा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे। आज का वीडियो होने वाला है कुवैत मेडिकल के ऊपर, क्योंकि बहुत से लोगों का सवाल रहता है कि कुवैत मेडिकल में क्या क्या जांच होती है। अगर आप कुवैत आने वाले हैं तो आपको भी पता है कुवैत का मेडिकल कराना इंडिया में कराना पड़ता है, उसके बाद यहाँ आने के बाद फिर से मेडिकल होता है। तो इसमें कौन कौन सी जांच होती है, जैसे सऊदी हो गया, ओमान, कतर, बहरीन, उनके मेडिकल बहुत इजी होते हैं, नॉर्मल मेडिकल होता है। लेकिन सबसे ज़्यादा कठिन मेडिकल जो है, टफ मेडिकल कुवैत का होता है, बहुत हार्ड मेडिकल है, बहुत बारीकी जांच होती है इसमें कि अगर छोटी सी भी प्रॉब्लम है, दस परसेंट बीस परसेंट छोटी सी भी प्रॉब्लम है तो आपको अनफिट कर दिया जाता है। तो इस वीडियो में हम बताएंगे कि कुवैत में क्या क्या जांच होती है। कुवैत अगर मेडिकल कराने आ रहे हो तो किस किस चीज़ की जांच होती है, क्या क्या एक्सरा होता है या खून की जांच क्या होती है, पूरी जानकारी इसमें मिलेगी। तो चैनल पर पहली बार हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।
चलो चलो चलो।
तो सबसे पहले मैं बताता चलूँ कि कुवैत का मेडिकल कब होता है। देखिए, कुवैत का मेडिकल जैसे और भी कंट्री हैं, कतर हो गया, ओमान हो गया, तो इसमें जो मेडिकल होता है वो वीज़ा आने से पहले ही मेडिकल होता है। लेकिन कुवैत का मेडिकल जो होता है, सबसे पहले आपका वीज़ा निकलेगा, वीज़ा निकलने के बाद वो इंडिया जाएगा ऑफिस में, उसके बाद आपका मेडिकल होता है। तो मेडिकल के लिए आपको मेडिकल सेंटर जाना पड़ेगा, गमका कटवा के मेडिकल सेंटर जाना पड़ेगा। तो मेडिकल सेंटर जब जाओगे तो सबसे पहले जो आपका वीज़ा है और गमका स्लिप और पासपोर्ट वो काउंटर पे देना पड़ता है। काउंटर पे देने के बाद में आपको एक स्लिप मिलती है, एक स्लिप दे देते हैं, टोकन समझ लीजिए, उस पर नंबर लिखा होता है। तो आपको वेटिंग हॉल में वेट करना पड़ता है, इंतज़ार करना पड़ता है। उसके बाद में आपका जब नंबर आता है तो सबसे पहले नंबर आने के बाद सबसे पहले अगर आप अंदर जाएंगे तो आपका एक्सरा होगा। तो एक्सरा कहाँ का होता है ये मैं बता दूँ, सिर्फ चेस्ट का एक्सरा होता है, सीने का, ठीक जाएगा। बाकी और किसी हाथ का, पैर का या किसी जगह का एक्सरा नहीं होता है, कोई डाउट ना रहे इसके लिए बता रहे हैं। जो मेडिकल कराए हैं उनको पता होगा, सिर्फ एक्सरा होता है, वो भी सीने का एक्सरा लिया जाता है। उसके बाद वहाँ से जब निकलोगे तो आपको ब्लड सैंपल देना होता है। तो दूसरा केबिन होता है, हर अलग अलग डॉक्टर होते हैं, एक्सरा वाला अलग केबिन होता है। फिर वहाँ वहाँ से जब आप निकलेंगे तो आपको एक दूसरे कमरे में ले जाया जाएगा या फिर कभी-कभी उसी जगह पे होता है। वहाँ पे क्या बॉडी चेकअप होता है, आपको बोला जाएगा कि आप अपनी शर्ट उठा दीजिए, टी शर्ट निकाल लीजिए, और आपको टी शर्ट निकालनी पड़ेगी। उसके बाद आपको टी शर्ट निकालने के बाद बोला जाएगा, जैसे डॉक्टर सामने खड़े हुए हैं तो आपको बोला जाएगा घूम जाइए, तो आप इस तरह घुमा के चारों तरफ घूम के वो देखते हैं कि आपकी बॉडी में कोई दाग, कोई ऑपरेशन या कोई निशान ऐसा कि या फोड़े फुंसी तो नहीं निकली हुई जिससे वहाँ जाने के बाद आपको प्रॉब्लम हो सके। तो बॉडी चेकअप होता है। उसके बाद ज़्यादातर प्रॉब्लम और भी आती है। इसके बॉडी चेकअप के बाद आपको बोला जाता है कि आप पैंट उतारिए। तो यहाँ पे ज़्यादातर बहुत से लोग शर्माते हैं, बहुत से लोग शर्माते हैं कि उनको हाइड्रोसील दिखाने के लिए बोला जाता है। तो ये भाई दिखाना ज़रूरी है, ये दिखाना पड़ेगा, इसके बगैर मेडिकल आगे बढ़ ही नहीं पाएगा। अगर आप नहीं दिखाएंगे तो वहीं पे अनफिट कर देंगे, आप आपका आगे मेडिकल नहीं बढ़ पाएगा। तो आपको बोला जाता है कि पैंट उतारो, तो पैंट उतार के वो चेक करते हैं कि जो हाइड्रोसील बराबर है या उसमें पानी तो नहीं है, सूजन तो नहीं है, बढ़ा हुआ तो नहीं है, वो चेक करते हैं। अगर वो नॉर्मल है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर बढ़ा हुआ है तो उसको जो उनके अगर जितना परसेंटेज है उस हिसाब से वो पास फेल करते हैं। तो यहाँ से निकलने के बाद फिर दूसरे रूम में जाते हैं जहाँ पे आई टेस्ट होता है। उसमें क्या होता है कि सामने जो है दीवार पे एक बड़ी सी एलईडी टीवी लगी होती है और एक सामने डॉक्टर होते हैं। तो डॉक्टर साइड में कुछ दूरी होती है उनकी, दस फीट पाँच फीट दूर से उस पर बताना होता है। तो आप देखे होंगे, आप चश्मे की आप जब टेस्ट कराने जाते होंगे तो वो गोलाकार में बना होता है, सी टाइप में, कोई लेफ्ट में कटा होता है, कोई ऊपर में कटा होता है। तो उस तरह का पहले सबसे पहले तो वो दिखाते हैं। तो उसमें दूर से आपको बताना होता है कि ये इसका कट ऊपर में है कि लेफ्ट में है, राइट में है कि डाउन नीचे है, तो ये बताना होता है। उसके बाद में कुछ गिनती लिखी होती है, नंबर्स, उन नंबर को लेफ़्ट या राइट किसी किधर से भी पढ़ सकते हो, उस नंबर को आपको पढ़ के बताना होता है। काफ़ी छोटे में लिखा होता है, उस नंबर को सही बताना। अगर एक भी नंबर आपने गलत किया तो हो सकता है वो अनफिट कर सकते हैं। और फिर नंबर बताना होता है। नंबर के बाद में सबसे ज़्यादा जो आँख टेस्ट में, आई टेस्ट में सबसे ज़्यादा जो फेल हो रहे हैं लोग, वो होते हैं ब्लर वाले में। ब्लर क्या होता है कि टीवी में एक गोल आकार का राउंड से बना होता है, उसमें एक नंबर लिख के देते हैं, जैसे eleven, twelve, twenty four, thirty, इस तरह के नंबर लिखे होते हैं। तो वो नंबर ना बहुत ब्लर होते हैं, बहुत ब्लर होते हैं, मतलब कि आपको बहुत ध्यान से, जिनकी आँख की रोशनी दूर की बहुत सही है वही पढ़ पाएंगे। अगर थोड़ा सा भी आपकी रोशनी कम है, जैसे सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए, अगर उससे डाउन है आपकी तो वो उनको दिखाई नहीं देता है। तो काफ़ी लोग इसमें फेल हो जाते हैं। लेकिन इसमें क्या करना है कि कोई भी जैसे गिनती पढ़ना है या सी का राउंड किधर है या ब्लर है, तो ये सब बताने में आपको जल्दबाजी नहीं करती, करनी नहीं, जल्दबाजी नहीं करनी। ज़्यादातर लोग अनफिट होते हैं आई टेस्ट में जल्दबाजी करने में, बिल्कुल हड़बड़ाए हुए होते हैं। उसने पूछा ये क्या है, बोले टू है, फाइव है, फोर है, ट्वेंटी फोर है, पैंतालीस है, है ना। तो इसमें ज़्यादातर लोग अनफिट हो जाते हैं। तो मेडिकल टेस्ट कराया जाए, खासकर आई टेस्ट में आप जो है बिल्कुल इत्मीनान रखें, जो भी गिनती पढ़ रहे हैं या स्पेलिंग पढ़ रहे हैं या जो भी चीज़ बता रहे हैं तो बहुत आराम से सोच के बताइए। वो भी नहीं बोलते कि हाँ जल्दी जल्दी करो, लेकिन आराम से इत्मीनान से सोच के बताइए। तो ज़्यादातर लोग ब्लर वाले में अनफिट हो जाते हैं, तो बहुत ध्यान से आपको देख के बताना है।
तो अगर इसमें अनफिट होते हैं तो क्या होता है आगे, ये मैं अगली वीडियो में बताऊंगा किस तरह से आई टेस्ट आप पास कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद ये लास्ट आपका टेस्ट होता है। सबसे पहले एक्सरा हो गया, एक्सरा होने के बाद ब्लड टेस्ट आपने दिया, ब्लड के बाद में आपका बॉडी चेकअप हुआ, फिर हाइड्रोसील हुआ, उसके बाद में आई टेस्ट हुआ। तो ये लास्ट होता है। इसके बाद इसके बाद में आपको एक इंजेक्शन लगता है जिसको टीका बोलते हैं। और चेकअप के बाद में जब आप निकलने लगोगे तब एक वहीं आई टेस्ट जहाँ पे होता है तो वही डॉक्टर जो होते हैं वो एक टीका लगाते हैं। तो वो टीका लगाने के बाद आपका पेपर आपके हाथ में दे दिया जाता है, वो फिर जाके आप काउंटर पे जमा कर दो। तो ये पूरा प्रोसेस होता है यहाँ तक। फिर काउंटर पे जमा करने के बाद वो एक टाइम दे देंगे, पाँच बजे शाम को आओ या अगले दिन आओ, जो टाइम देंगे उस टाइम आप जाके अपनी रिपोर्ट ले सकते हैं। अगर फिट है तो आपकी रिपोर्ट ऑनलाइन आप चेक कर सकते हैं और जो टाइम दिया है उस टाइम पे जाके आप अपनी रिपोर्ट ले सकते हैं। और अगर अनफिट किया हुआ है या रिपीट मार देते हैं तो वो आपको बता देंगे। तो होप कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा कि किस तरह से क्या-क्या चेकअप होता है, क्या नहीं होता है। और इस मेडिकल के बारे में और हम बताएंगे। अगर आपको आई टेस्ट में प्रॉब्लम हो रही है उसको कैसे पास करना है, एक्सरा अगर है प्रॉब्लम जो अनफिट हो रहे हैं तो वो कैसे पास करेंगे, मैं अगली वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से अगर आपको एक्सरे में सीने में दाग निकल रहा है या आई टेस्ट प्रॉब्लम है आँख की तो उसको कैसे पास करेंगे। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भेजें जो मेडिकल कराने जा रहे हैं, जिनको नहीं पता है कि क्या करके जाना चाहिए, क्या-क्या टेस्ट होता है। बहुत सी गलत गलत अफवाहें फैली हुई हैं। जो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पे अगर पहली बार हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए सलाम अलैकुम, जय हिंद।